नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा की बदली तारीख, सोनपुर मेला का हुआ उद्घाटन, मिलेंगी ये सुविधा। विशेष राज्य के लिए बिहार सरकार ने केंद्र को भेजा प्रस्ताव। बिहार के दो सौ से अधिक प्राचार्यों को अगले आदेश तक नहीं मिलेगा वेतन। पीएम मोदी के ड्रेसिंग रूम में जाने को लेकर रवि शास्त्री ने कही बड़ी बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा की बदली तारीख। बी पी एस सी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा की बदली तारीख को लेकर जानकारी दी गई है। उन्होंने कहा कि चौदह, पंद्रह और सोलह दिसंबर को निर्धारित टी आर ई दो दशमलव शून्य परीक्षा को बदलकर सात, चौदह और पंद्रह दिसंबर कर दिया जाएगा। ऐसे में आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पुराने तारीख के अनुसार चौदह दिसंबर को होने वाली प्राध्यापक परीक्षा अब नए शेड्यूल में सात दिसंबर को आयोजित की जाएगी। इसी प्रकार पुराने शेड्यूल में पंद्रह दिसंबर को होने वाली वर्ग एक से पांचवीं तक की परीक्षा नए शेड्यूल में चौदह दिसंबर को आयोजित की जाएगी। वहीं पुराने शेड्यूल के अनुसार सोलह दिसंबर को होने वाली ग्यारहवीं से बारहवीं के सभी विषयों की परीक्षा अब नए शेड्यूल के अनुसार पंद्रह दिसंबर को आयोजित की जाएगी। सोनपुर मेला का हुआ उद्घाटन, मिलेंगी ये सुविधा। आज यानी कि पच्चीस नवंबर को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला का उद्घाटन किया गया। बता दें कि इस बार कार्तिक पूर्णिमा सत्ताईस नवंबर को है। ऐसे में कार्तिक पूर्णिमा से दो दिन पहले ही मेले का उद्घाटन कर दिया गया। इस दौरान कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री के साथ कला संस्कृति मंत्री जितेंद्र कुमार राय भी मौजूद रहे। मालूम हो कि यह मेला पर्यटन विभाग और सारण जिला प्रशासन द्वारा संयुक्त रूप से किया जा रहा, जो कि छब्बीस दिसंबर तक चलेगा। मेले में सैलानियों के लिए समुचित तौर पर प्रशासनिक व्यवस्था, साफ सफाई, बैरिकेडिंग, लाइटिंग, सुरक्षा व्यवस्था, ट्रैफिक व्यवस्था, स्वास्थ्य, मनोरंजन सहित अन्य व्यवस्थाएं की गई हैं। वहीं इसके अलावा मेले के सफल आयोजन के लिए दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी एवं पुलिस कर्मियों की भी नियुक्ति की गई है। विशेष राज्य के लिए बिहार सरकार ने केंद्र को भेजा प्रस्ताव। बिहार सरकार के द्वारा बिहार विशेष राज्य के दर्जे की मांग और नई आरक्षण कानून को नौवीं अनुसूची में डालने की अनुशंसा का पांच पन्नों का प्रस्ताव केंद्र को भेज दिया गया है। बता दें कि यह प्रस्ताव जिस आधार पर भेजा गया है उनमें जातीय गणना की रिपोर्ट के आधार पर बिहार में गरीब परिवारों की संख्या चौंतीस दशमलव एक एक तीन फीसदी है। बिहार के चौरानवे लाख बयालीस हजार सात सौ छियासी परिवार की मासिक आय छह हजार रुपए है। बिहार के तिहत्तर दशमलव सात चार फीसदी परिवारों की मासिक आय दस हजार रुपए है। नौ दशमलव आठ तीन परिवार ही पचास हजार रुपए तक हर महीने आय अर्जित करते हैं। बिहार सरकार चौरानवे लाख बयालीस हजार सात सौ छियासी परिवार के लिए दो दो लाख रुपए की योजना चलाना चाहती है। भूमिहीन परिवार को जमीन के लिए एक लाख और घर बनाने के लिए दो दशमलव दो शून्य लाख रुपए देना चाहती है। सतत जीविका पार्जन के लिए एक लाख की जगह दो लाख देना चाहती है। पूरी योजना पर पांच सालों में दो दशमलव पाँच शून्य लाख करोड़ खर्च होने हैं। पांच साल में इसे पूरा करने के लिए हर साल पचास हजार करोड़ रुपए की जरूरत पड़ेगी।
बिहार के दो सौ से अधिक प्राचार्यों को अगले आदेश तक नहीं मिलेगा वेतन। उच्च शिक्षा निदेशक रेखा कुमारी के द्वारा बीते दिन प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों को पत्र लिख आदेश जारी कर कहा गया है कि शिक्षा विभाग के द्वारा दो सौ से अधिक अनुदानित कॉलेजों के प्राचार्यों व सहायक प्राचार्यों का वेतन अगले आदेश तक स्थगित कर दिया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह आदेश उन कॉलेजों पर प्रभावी होगा जिन्हें छात्र छात्राओं के रिजल्ट के आधार पर सरकार द्वारा अनुदान दिया जाता है और जिन्होंने शिक्षा विभाग की तरफ से बार बार मांगी गई जानकारी गूगल सीट पर उपलब्ध नहीं कराई गई है। बता दें कि जारी किए गए आदेश में स्पष्ट कर दिया गया है कि आदेश कॉलेज की आंतरिक स्रोत की राशि से दी जाने वाली राशि पर भी प्रभावी होगा। कॉलेज उस राशि से भी प्राचार्य के वेतन का भुगतान नहीं कर सकेगा। मालूम हो कि विभाग की ओर से यह कार्रवाई बार बार कहने पर भी सूचना उपलब्ध न कराने की वजह से की गई है। सोनपुर मेला के अवसर पर चलेगी तेरह स्पेशल ट्रेन। बिहार में आज से सोनपुर मेला की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में इस मौके पर यात्रियों की भीड़भाड़ को देखते हुए पूर्व मध्य रेल द्वारा सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस को तेरह पैसेंजर मेला स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जा रहा है। बता दें कि इस दौरान जिन तेरह स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है उनमें गाड़ी संख्या शून्य पाँच दो शून्य दो और शून्य पाँच दो शून्य एक सोनपुर मुजफ्फरपुर सोनपुर कार्तिक पूर्णिमा मेला स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच दो शून्य तीन और शून्य पाँच दो शून्य चार सोनपुर छपरा सोनपुर कार्तिक पूर्णिमा मेला स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच दो शून्य पाँच और शून्य पाँच दो शून्य छह सोनपुर पाटलिपुत्र सोनपुर कार्तिक पूर्णिमा मेला स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच दो पाँच एक और शून्य पाँच दो पाँच दो सोनपुर पाटलिपुत्र सोनपुर कार्तिक पूर्णिमा मेला स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। वहीं इसके अलावा सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस को पटना और गया के बीच तीन पैसेंजर स्पेशल ट्रेन एवं मोकामा और बरौनी के बीच एक पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का भी परिचालन किया जाएगा। बिहार को मिले संतावन डी एस पी, दीक्षांत समारोह में डी जी पी ने कहा ये। नालंदा में बिहार पुलिस अकादमी राजगीर में प्रशिक्षु डी एस पी के पैंसठवीं बैच के दीक्षांत समारोह में बिहार को संतावन डी एस पी मिले, जिनमें बाईस महिला पुलिस उपाधीक्षक शामिल है। बता दें कि इस दौरान पासिंग आउट परेड भी किया गया। वहीं इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में बिहार के D G P R S Bhatti शामिल हुए थे। इस दौरान डी जी पी के द्वारा कहा गया कि बिहार में पुलिस पदाधिकारी की कमी को आज कुछ हद तक कम किया गया है। सबसे पहले ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा पुलिस की बुनियाद है, अगर ये नहीं है तो बाकी सारी चीजें बेमानी है। उन्होंने कहा कि पुलिस की लगातार चौबीस घंटे की नौकरी है, ऐसे में आप में वह क्षमता होनी चाहिए कि आप कठिन परिश्रम कर सके, लेकिन यह सब करने के लिए आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना है। पटना जू में लगी भीषण आग। बिहार की राजधानी पटना में स्थित संजय गांधी जैविक उद्यान में अचानक आग लग गई, जिससे वहां अफरा तफरी का माहौल बन गया। बता दें कि मिली जानकारी और मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार चिड़ियाघर के परिसर में रखे ई रिक्शा में अचानक आग लग गई और यह आग इतनी तेजी से फैली कि बारह अन्य ई रिक्शा इस आग की चपेट में आ गई। हालांकि इस बात की जानकारी जैसे ही नजदीकी पुलिस टीम को मिली, पांच से अधिक दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया गया, जिसके बाद घटनास्थल पर सचिवालय थाने की पुलिस समेत जू के वरीय पदाधिकारी और कई कर्मी भी मौके पर पहुंचे। वहीं इस बारे में सचिवालय थाना के पदाधिकारी अरविंद कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि परिसर में रात बारह बजे के आसपास ई रिक्शा के कंपाउंड में चार्जिंग पॉइंट में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई। हालांकि अब इस पर काबू पा लिया गया है। प्रिंसिपल की भाषा सुन गुस्सा हुए KK Pathak. इन दिनों KK Pathak लगातार राज्य के स्कूलों का निरीक्षण कर रहे हैं। इसी कड़ी में जब वह सासाराम पहुंचे तो उन्होंने वहां आदेश देते हुए कहा कि शिक्षकों के स्कूल आ जाने से उनकी उपस्थिति नहीं मानी जाएगी। उन्हें एक सप्ताह के कार्य दिवस के दिन छह क्लास लेनी होगी। इसके साथ ही उन्होंने इस दौरान विद्यालय की स्थिति के बारे में प्रधानाध्यापक से बातचीत की, लेकिन वे प्रधानाध्यापक की भाषा को सुनकर गुस्सा हो गए। दरअसल विद्यालय की जर्जर स्थिति के बारे में बातचीत करते हुए प्रधानाध्यापक के द्वारा कहा गया कि विद्यालय में कई कक्षाएं समाप्त हो गई है, विद्यालय का एक कक्षा फट गया है, कुछ कक्षा कारगर नहीं है। ऐसे शब्द सुनकर KK Pathak हैरान रह गए और कहा कि आप लोगों की भाषा जब हमें समझ नहीं आ रही तो बच्चों का क्या होगा, ऐसे भाषा का इस्तेमाल ना करें। फिल्म दिलों में उफान का पटना में हुआ प्रीमियर। बीते दिन बिहार की राजधानी पटना के सिनेपोलिस में हिंदी फिल्म दिलों में उफान का प्रीमियर आयोजित किया गया। बता दें कि यह फिल्म अट्ठाईस नवंबर को हंगामा ओ टी टी पर रिलीज होने वाली है। मालूम हो कि यह फिल्म अनीश विक्रमादित्य, नीता मोहिंद्रा और काव्या शुक्ला स्टारर फिल्म है। इनके अलावा इस फिल्म में दीक्षा अस्थाना, आशुतोष सिन्हा और धर्म शर्मा भी शामिल हैं। यह फिल्म महिलाओं के खिलाफ हो रही हिंसा पर आधारित है और समाज की इससे बचने का संदेश देती है। इसके लेखक और निर्देशक सुखविंदर सिंह और प्रोड्यूसर रचना कुमारी हैं। वह इस फिल्म के एक्टर अनीश विक्रमादित्य के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस फिल्म में यह मैसेज दिया जा रहा है कि आपके जीवन में कितने भी दुख आए, तमाम उतार चढ़ाव क्यों ना आए, लेकिन आपको लड़ना है, टूटना नहीं है। सो मस्ट गो ऑन, हर संघर्ष में जूझते हुए आगे बढ़ते जाना है। उन्होंने कहा कि विश्वास है कि इस फिल्म को दर्शकों का भरपूर प्यार मिलेगा। बिहार में सत्ताईस नवंबर को लगेगा पी एम नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला। सत्ताईस नवंबर को सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान दरभंगा में निर्देशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण बिहार सरकार के निर्देश पर राजकीय औद्योगिक के प्रशिक्षण संस्थान दरभंगा द्वारा पी एम नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें देश भर के कई बड़े शहरों के कंपनी शामिल होंगे और बेरोजगारों को रोजगार उपलब्ध करवाएंगे। बता दें कि इस बात की जानकारी प्राचार्य राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान दरभंगा द्वारा दिया गया है। इसमें सरकारी और निजी I T I से उत्तीर्ण प्रशिक्षार्थियों, बारहवीं पास, स्नातक, डिप्लोमाधारी, P M K V Y, D D U J K Y आदि समेत एन एस क्यू एफ से चुने गए पाठ्यक्रम के सभी पास विद्यार्थी एवं आठवीं पास न्यूनतम अर्हता वाले अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। हालांकि भाग लेने से पहले अभ्यर्थी को N A P S portal H T T P S colon slash slash W W W dot apprenticeship India dot G O V dot in पर पंजीयन कराना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान दरभंगा से जुड़ सकते हैं। महिला शिक्षकों को KK Pathak ने दिया बड़ा तोहफा। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं, लेकिन इसी बीच KK Pathak का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वह नवनियुक्त शिक्षकों के ट्रेनिंग क्लास में नजर आ रहे हैं। इस दौरान वो नवनियुक्त शिक्षकों से बात करते हैं और उन्हें उनकी जिम्मेदारी से अवगत कराते हैं। हालांकि इस दौरान देर से आने के लिए उन्होंने शिक्षकों से माफी भी मांगी और उनसे टू व्हीलर और फोर व्हीलर चलाने के बारे में पूछा, जिस पर ज्यादातर शिक्षिका यह कहती हैं कि उन्हें गाड़ी चलाना नहीं आता। जिसके बाद KK Pathak के द्वारा तत्काल अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा जाता है कि सभी को टू व्हीलर और फोर व्हीलर चलाने की ट्रेनिंग दी जाए ताकि उन्हें स्कूल आने में किसी दूसरे पर निर्भर न रहना पड़े। इसके लिए अलग से फंड की मंजूरी दी जाएगी। तीस नवंबर को शिवहर में सी एम नीतीश इन योजनाओं का करेंगे शिलान्यास। आगामी तीस नवंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शिवहर जाने वाले हैं, जहां वो कई योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन। इसमें अपने प्रधान सचिव दीपक कुमार के प्रयास से बरसों से उपेक्षित जिले के एकमात्र ऐतिहासिक और पौराणिक स्थल देकुली धाम का जीर्णोद्धार कार्य का शिलान्यास, रशीदपुर में बस स्टैंड का शिलान्यास, जगदीश नंदन पथ में जल जमाव से मुक्ति दिलाने के लिए ड्रेनेज सिस्टम कार्य का शिलान्यास और साथ ही पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय रघुनाथ झा के प्रतिमा का अनावरण शामिल है, जो समाहरणालय परिसर में किया जाएगा। ऐसे में सी एम नीतीश के आगमन को लेकर हो रही तैयारियों का बीते दिन डी एम पंकज कुमार, एस पी अनंत कुमार राय ने अधिकारियों के साथ जायजा लिया। नौ साल पुराने मामले में पप्पू यादव को एक साल की मिली सजा। एम पी एम एल ए की विशेष अदालत के द्वारा जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजेश रंजन यादव उर्फ पप्पू यादव के खिलाफ न्यायिक हिरासत के दौरान बेऊर जेल में ईयरफोन व मोबाइल फोन बरामदगी के मामले में सजा सुनाई गई। बता दें कि इस मामले में पप्पू यादव को दोषी पाते हुए कोर्ट के द्वारा एक वर्ष की कैद व दस हजार रुपए जुर्माना की सजा दी गई है। मालूम हो कि यह मामला वर्ष दो हजार चार का है। दरअसल तब पप्पू यादव आपराधिक मामले में न्यायिक हिरासत के तहत बेऊर जेल में बंद थे। उस दौरान पुलिस प्रशासन के द्वारा जेल के निरीक्षण के दौरान आठ दिसंबर को बेऊर जेल में छापेमारी की गई, जिसमें पप्पू यादव के पास से भी एक ईयरफोन और मोबाइल फोन बरामद किया गया था। जिसके बाद इस मामले में फुलवारी शरीफ थाना में एक आपराधिक मामला दर्ज करवाया गया। ऐसे में अब इस मामले को सत्य पाते हुए चार्जशीट दायर की गई और कोर्ट की ओर से पप्पू यादव को सजा सुनाई गई। पी एम मोदी के ड्रेसिंग रूम में जाने को लेकर रवि शास्त्री ने कही बड़ी बात। विश्व कप दो हज़ार तेईस के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हार के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भारतीय ड्रेसिंग रूम में जाने को लेकर भारत के पूर्व कोच रवि शास्त्री के द्वारा एक बड़ी बात कही गई है। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि यह एक उत्कृष्ट बात है, क्योंकि मैं जानता हूं कि ड्रेसिंग रूम कैसा होता है और मैं एक क्रिकेटर के रूप में कई वर्षों के अलावा भारत के कोच के रूप में सात साल से अधिक समय तक उस ड्रेसिंग रूम में रहा हूँ। यह दिल को झकझोर देने वाला एहसास है और जब आप नीचे होते हैं तो ऐसा लगता है कि आप बाहर हैं। उन्होंने कहा कि जब आप देश के प्रधानमंत्री जैसे किसी व्यक्ति को ड्रेसिंग रूम में आते देखते हैं तो यह बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इससे खिलाड़ियों का मनोबल बढ़ सकता है। यह कोई आम आदमी का अंदर आना नहीं है। जब आपके सामने देश का प्रधानमंत्री हो तो उसका ड्रेसिंग रूम में आना विशेष होता है। मुझे पता है कि अगर मैं भारत का कोच होता तो खिलाड़ियों को कैसा महसूस होता। मुझे पता है कि मुझे क्या महसूस होता, जैसा कि आप जानते हैं।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव नौ चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार पाँच रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य दो रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, सोलह दिसंबर को होने वाली दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा कब आयोजित की जाएगी? ऑप्शन ए सात दिसंबर, ऑप्शन बी पंद्रह दिसंबर, ऑप्शन सी चौदह दिसंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पंद्रह दिसंबर। अगला सवाल, सोनपुर मेला को लेकर कितने पैसेंजर मेला स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जा रहा है? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी तेरह, ऑप्शन सी अठारह, ऑप्शन डी बीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तेरह। अगला सवाल, प्रशिक्षु डी एस पी के पैंसठवीं बैच के दीक्षांत समारोह में बिहार को कितने महिला पुलिस उपाधीक्षक मिले? ऑप्शन ए सत्रह, ऑप्शन बी उन्नीस, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी बाईस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बाईस। अगला सवाल, फिल्म दिलों में उफान कितनी तारीख को रिलीज होने वाला है? ऑप्शन ए अट्ठाईस नवंबर, ऑप्शन बी तीस नवंबर, ऑप्शन सी छब्बीस नवंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अट्ठाईस नवंबर। अगला सवाल, बिहार के कितने फीसदी परिवारों की मासिक आय दस हजार रुपए है? ऑप्शन ए नौ दशमलव आठ तीन, ऑप्शन बी दो दशमलव दो शून्य, ऑप्शन सी तिरसठ दशमलव सात चार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तिरसठ दशमलव सात चार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नंद कुमार सिंह, नुन्नू गोलू कुमार, जितेंद्र ठाकुर, अमानुल्लाह, सविता देवी, रजनीकांत भारती, सीतेश कुमार, मुकेश कुमार, मनीष कुमार, प्रेम शंकर कुमार, मदन कुमार मोहित, रवि कुमार राम, उमेश ऋषिदेव, राजकिशोर महतो, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपने कभी सोनपुर मेला का भ्रमण किया है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।